हेलो दोस्तों, आज के भोपाल समाचार में एक न्यूज आई है जिसे आप देखिए यहाँ पर। इसमें लिखा है कि मध्य प्रदेश में आचार संहिता लागू होगी। ठीक है, आचार संहिता लागू होगी तो अभी वैकेंसी पर संकट के बादल अभी भी घिरे हुए हैं। तो ज, मतलब हम इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो भी अब वैकेंसी है वो दिसंबर में ही होगी। तो आइए हम पहले पूरी खबर पढ़ते हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने मध्य प्रदेश की 28 सीटों पर 28 सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए चुनाव आयोग द्वारा घोषणा की गई है और इसी के साथ 28 विधानसभा सीटों पर आचार संहिता लागू हो गई है। तो इसमें देखिए नीचे क्या लिखा है, विस्तृत चुनाव कार्यक्रम मध्य प्रदेश राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी द्वारा जारी किया गया है। चुनाव परिणाम 10 नवंबर को घोषित किए जाएंगे, यानी नवंबर का महीना पूरा इसमें चला जाएगा। पहले चरण के लिए एक अक्टूबर, एक अक्टूबर से यहाँ पर अधिसूचना जारी होगी, जिसमें नामांकन की आखिरी तारीख 8 अक्टूबर है। तो मतदान 28 अक्टूबर को होगा, जिसमें दूसरे चरण, दूसरे, दूसरे चरण का चुनाव ये 3 नवंबर को होगा और उसके बाद आखिरी यानी तीसरे चरण का मतदान 7 नवंबर को होगा और 10 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। तो इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब नवंबर तक तो वैकेंसी आने की रही है ना, तो दिसंबर से, दिसंबर से आपकी वैकेंसी स्टार्ट होगी। तो यानी ये 2020 जो ईयर है पूरा जियो ईयर घोषित होगा और 2021 से वैकेंसी आएगी। तो आगे की न्यूज़ के लिए देखते हैं अब आगे क्या होता है।